दोस्तों, अगर आप gatte ki sabji एक ही तरह से बनाकर बोर हो गए हो तो एक बार इस नए तरीके से gatte ki sabji बनाकर देखिए, आपको ये gatte ki sabji बहुत पसंद आएगी। सॉफ्ट बनते हैं और टेस्टी लगते हैं। तो चलिए, इसके लिए एक बड़े बाउल में हम ले रहे हैं एक कप besan, थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी इसमें हल्दी डालेंगे। besan गैस करता है तो हम इसमें आधा छोटा चम्मच अजवाइन, दो चुटकी हींग ऐड कर रहे हैं और इनको अच्छे से मिला ले रहे हैं। और मिलाने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इनका एक डो बनाकर तैयार कर लेंगे। तो एक बार में ज़्यादा पानी मत डालिएगा, नहीं तो डो गीला हो जाएगा। इस डो को हमें हार्ड नहीं रखना है, मुलायम गूंथना है। चिपक रहा हो तो एक चम्मच तेल डाल दीजिएगा। तेल से गट्टों में सॉफ्टनेस आती है और ये अच्छे से गूंथ जाते हैं। और देखिए, डो को हमने मुलायम रखा है, हार्ड रहेंगे तो gatte भी हार्ड बनेंगे। इनके हम दो भाग कर लेते हैं और इनकी लोई बना लेते हैं। अब एक लोई लेंगे, इसे बेल लेंगे। तो बेलने से पहले चकले और बेलन पे थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिएगा तो ये चिपकेंगे नहीं। इसकी हमें रोटी बेलनी है और इसे रोटी से थोड़ा मोटा रखना है। besan की रोटी है तो एक बार बेलने के बाद इनको उठाकर फिर से घुमाकर बेल लीजिएगा और इस तरह से रोटी बनाकर तैयार कर लीजिएगा। इसे हम प्लेट में रख लेते हैं और इसी तरह से दूसरे लोई को भी बेलकर तैयार कर लेते हैं। इस तरह से हमें besan की दो रोटियां बनाकर तैयार कर लेना है और इनको एक के ऊपर एक इस तरह से रखना है और किनारे से उठाते हुए इनको इस तरह से रोल कर लेना है। रोल करने के बाद एक बार ऊपर से दबा दीजिएगा और किनारे के तरफ से सेट करके इस तरह का रोल बनाकर तैयार कर लीजिएगा। इस तरह से इनमें ढेर सारी परतें बन जाती हैं और gatte हमारे सॉफ्ट बनते हैं। तो चलिए अब हम इनको स्टीम कर लेते हैं। तो इसके लिए एक बर्तन में हमने डेढ़ गिलास पानी गर्म कर ली है। इसमें डालेंगे दो प्याज, दो टमाटर, दो हमने सूखी लाल मिर्च ली है, चार से पाँच लहसुन की कलियां डालेंगे, एक इंच अदरक के टुकड़े और साथ में ये besan का रोल डाल देंगे। मसालों में हमने ली है एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और एक बड़ी इलायची। इस तरह से एक बार में दो काम हो जाएगा, मसाले भी पक जाएंगे और gatte भी। तो इनको कवर कर लेते हैं और सात से आठ मिनट तक पका लेते हैं। सात मिनट हो गए हैं, अब गैस ऑफ कर देंगे और इनको बाहर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं रोल में कितनी अच्छी जालियां पड़ गई हैं। टमाटर प्याज भी अच्छे से पक गए हैं तो इनको भी हम निकाल कर थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। और देखिए, इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इनमें मसालों का फ्लेवर होता है तो इनका इस्तेमाल हम ग्रेवी में करेंगे।
प्याज टमाटर को हमने थोड़ा ठंडा कर लिया है, टमाटर के छिलकों को हटा दिया है। इनको मिक्सर जार में डालेंगे और इनको पीस लेंगे। इस पेस्ट को अभी हम साइड में रख देते हैं। इधर बेसन का रोल भी थोड़ा ठंडा हो गया है, तो अब हम इसे काट लेते हैं। तो इसके लिए हमने चाकू ली है। चाकू से हम इसे थोड़ा इस तरह से तिरछा तिरछा काट ले रहे हैं। चाहे तो आप गोल शेप में काट सकते हैं, पर आप पूरी तरह से ठंडा होने के बाद काटिएगा तो ये टूटेंगे नहीं। और देखिए ये कितने जालीदार बने हैं, जबकि हमने इसमें बेकिंग सोडा वगैरह कुछ भी नहीं डाला है। इस तरह से इनमें काफ़ी सारे परतें बन जाती हैं और ग्रेवी इनके अंदर तक जाती है। तो चलिए सारे पीसेस को हमने अलग कर ली है। अब हम इनको फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए कढ़ाई में हमने तीन बड़े चम्मच तेल गरम कर ली है। इसमें एक एक करके ये पीसेस डाल देंगे और इनको मीडियम आंच पर सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे। चाहे तो आप इन्हें बिना फ्राई के भी बना सकते हैं, पर फ्राई करने से सब्जी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। तो देखिए दोनों तरफ से हमने इनको गोल्डन होने तक सेक ली है। चार से पाँच मिनट का समय लगा है। तो अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरह से हमने बाकी बचे गट्टों को भी फ्राई कर ली है। इनको आप ऐसे भी खाएंगे ना तो ये बहुत टेस्टी लगते हैं। अब इसी तेल में हमने एक चम्मच जीरा डाला है। इनको क्रैकल होने देंगे और जीरा क्रैकल हो जाने पर हम इसमें प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, मिर्च मसालों का पेस्ट डाल देंगे जो हमने पीस कर रखी थी। डालते समय गैस का फ्लेम लो कर दीजिएगा। कढ़ाई गरम है तो तेल उछलने लगते हैं। जार में लगे पेस्ट में हमने दो चम्मच पानी डालकर ले ली है। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिलाने के बाद इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच हमने अमचूर पाउडर ली है, एक छोटा चम्मच हम इसमें नमक डाल रहे हैं और इन मसालों को हम अच्छे से मिला ले रहे हैं और इनको कवर करके चार से पाँच मिनट तक पका ले रहे हैं। बीच में एक दो बार चला लीजिएगा जिससे मसाले जले नहीं। पाँच मिनट हो गया है और देखिए मसाले अच्छे से भुन गए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। तो ये हमने वही पानी लिया है जिसमें हमने प्याज, टमाटर, मसाले और gatte पकाए थे। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और ग्रेवी में उबाल आने देंगे। जैसे ही ग्रेवी में उबाल आने लगे तो इसमें हम ये फ्राई किए हुए gatte डाल देंगे और इनको कवर करके चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे।
और पाँच मिनट बाद ये लीजिए हमारे ये gatte ki sabji बनकर तैयार हो गई है। इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इनको मिला लेंगे। और देखिए अभी आपको ग्रेवी थोड़ी पतली लग रही होगी, ठंडी होने के बाद ये गाढ़ी हो जाती है। तो अभी गैस ऑफ कर देंगे और इनको दो मिनट बाद सर्व करेंगे। और दो मिनट बाद ये लीजिए हमारी ये gatte की स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार हो गई है। इनको आप गर्मा-गर्म रोटी, चपाती या चावल के साथ सर्व करिए। ये एकदम सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाले बनते हैं, खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो दोस्तों एक बार इस नए तरीके से gatte ki sabji बनाकर देखिए। I hope आपको ये gatte ki sabji बहुत पसंद आएगी। और रेसिपी ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।